अमेरिकी अंत्रक्ष एजंसी नासा के क्यूरोसिटी रोवर ने मंगल ग्रह से एक चौकाने वाली तस्वीर भेजी है। इस तस्वीर में मंगल ग्रह की कठोड चट्टानों में बड़ी ही सुघरता से काटे गई गुफा का एक मुहाना सा दिक रहा है। दर्वाजे जैसी इस आकृती को लेकर पिछले कुछ दिनों से कई सवाल उट रहे हैं। कईयों ने इसे दर्वाजे जैसी आकृती बताया तो कईयों ने कहा कि प्रिथ्वी से इतर किसी दूसरी सब्हता के लोगों ने इस रास्ते को बनाया होगा। NASA का कहना है कि ये तमाम बातें नजर ये की हैं NASA ने इस तस्वीर की पहचान Soul 3466 सीरीज की एक कड़ी की रूप में बताई इसे Mars Exploration Program की वेब साइट पर कई फ्रेम में जारी किया गया है इसे जारी किये जाने के बाद इंटरनेट पर लोग इसके आकार और इसके दर्वाजे या रास्ते को लेकर तरहे तरहे के सिधान पेश करने लगे लेकिन यह तस्वीर खास सीरीज का महज एक हिस्सा भर है और पूरी तरह से देखने पर इसके आकार को लेकर बनने वाला नजरिया बदल सा जाता है नासा ने BBC को बताया कि यह किसी चटान में एक छोटी सी दरार का बहुत बड़ा शोट है इस आकरती की संपून्धा को समझने के लिए एक और तस्वीर को देखा जा सकता है इसमें देख सकते हैं कि जजेरू क्रेटर की चटान में यह दरार बहुत छोटी है मालूम हो कि इस क्रेटर को कुछ हफते पहले Curiosity Rover ने खोजा है नासा की Jet Propulsion Laboratory यानी JPL के विज्ञानिकों ने बताया है कि इस दरार का आकार बहुत छोटा यानी 45 सेंटिमीटर लंबा और 30 सेंटिमीटर चौड़ा है नासा के मताबिक इस पूरी तस्वीर में लाइन से कई फ्रेक्चर है और यह दरार ऐसी जगह है जहां कई फ्रेक्चर एक दूसरे को काटते है इस फ्रेक्चर पर पिछले कुछ दिनों में कई विशेशग्यों का ध्यान गया है ब्रिटेन के एक जियोलोजिस्ट यानी भूवग्यानिक नील हॉजसन ने मंगल ग्रह की भूव आकरतियों का काफी अध्यन किया है उनका कहना है कि यह तस्वीर उत्सुकता पैदा करने वाली तो है पर रहसी में नहीं है लाइफ साइंस नामक वेबसाइट को उन्होंने बताया कि संग्शेप में कहूं तो मुझे यह प्राक्रतिक कटाओ लगता है इस तस्वीर में चटान की जो बनावड दिख रही है उसमें गाद और रेत की कई पढ़ते हैं हौजसन ने बताया कि चटान बनाने वाले हालात में लगभग 400 करोड साल पहले यह पढ़तें जमा होती गई यह परत शायद किसी नदी में या हवा के जोंके से टीले के रूप में जमा हुई थी सदह पर होने वाले फ्रैक्चर स्वाभाविक रूप से ऐसी दरारे बना सकते हैं लेकिन इस तरह का कटाओ तब बनता है जब कोई फ्रैक्चर उपर से नीचे बने और चटानों की परतों को काट दे